हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? इस समय टाइम हो रहा है सुबह के जो है बज रहे हैं साढ़े पाँच। अभी हमारे घर के सभी लोग सो रहे हैं, यानी हमारे देवर जी, हमारे पति जी और हमारे बच्चे जाह्नवी, अभय सब सो रहे हैं। तो हम थोड़ा सा बाहर गए थे देखने के लिए, लेकिन अभी काफ़ी अंधेरा है, जो है उजाला नहीं हुआ है। इसी टाइम हम उठ जाते हैं, ऐसा नहीं कि रोज़ उठते हैं, कभी-कभी उठ जाते हैं, क्योंकि जिस दिन जो है मुझे ज़्यादा काम रहता है तो हम जो है साढ़े पाँच बजे उठ जाते हैं, नहीं तो करीब जो है साढ़े छः बजे, सात बजे ऐसे ही उठते हैं। तो आज जो है काम बहुत ज़्यादा है, कपड़े वगैरह सब कुछ क्लीन करना है। तो यहाँ पे देखो रूम हमारे बहुत गंदे हो गए हैं। तो जो मेरा हॉल है, क्योंकि सुबह से लेके मैं शाम तक तीन बार झाड़ू लगाती हूँ, लेकिन जो हमारे छोटे-छोटे प्यारे-प्यारे बच्चे हैं ना, सारे रूम में जो है कचड़े फैला देते हैं। कितनी बार भी साफ़ करूँ लेकिन साफ़ नहीं <laughs> रहने देते। कोई भी अगर आ जाएगा तो यही सोचेगा कि कभी रूम की सफाई करती ही नहीं है। लेकिन कम से कम हम तीन बार जो है सुबह, दोपहर, शाम को झाड़ू लगाते हैं, लेकिन फिर भी देखोगे तो रूम की हालत ऐसे ही रहेगी। कभी कागज़ फाड़ देंगे, कभी कुछ गिरा देंगे, ऐसे ही खेलते रहते हैं। आप लोग समझ ही सकते हो, अभी छोटे-छोटे बच्चे हैं ना, जिनके पास बच्चे होंगे उन्हें पता होगा कि <laughs> बच्चे शैतान बहुत, शैतानियाँ बहुत करते हैं सच में, और अच्छा भी लगता है। तो दोस्तों यहाँ पे हम जो है झाड़ू लगा रहे हैं। अब झाड़ू लगाने के बाद जो है किचन में झाड़ू लगाएंगे। हाल में मैंने लगा दिया, थोड़ा सा जो है छत पे भी लगाना था, वहाँ भी हमने लगा के आ गए हैं। अब यहाँ किचन की सफाई कर रहे हैं, इसमें भी झाड़ू लगा देंगे और उसके बाद जो है पोछा वगैरह। तो दोस्तों यहाँ पे भी जो है बच्चे हमारे पूरा गिरा दिए हैं हमारे किचन में भी, तो वो सारा कचरा हम उठा लेते हैं। उसके बाद हम पोछा लगाएंगे। तो सबसे पहले हम हॉल में पोछा लगाएंगे, यहाँ पे जो है क्लीन कर लेंगे। उसके बाद हम जाएंगे किचन को क्लीन करेंगे। अभी जो है बेडरूम तो बाकी ही है, क्योंकि इनके पापा, इनके चाचा सब सो रहे हैं, तो खटर पटर करना नहीं बनता ना, अच्छा नहीं लगता। अगर खटर पटर करते रहेंगे तो उन सब की नींद भी ख़राब हो जाएगी। इसलिए हम जो है अभी बेडरूम और जो है आ, मेरा बेडरूम और मेरे देवर जी का बेडरूम, दो जो है रूम अभी बचा हुआ है। हम सोच रहे हैं हॉल और किचन जो है क्लीन कर लें, उसके बाद जो है हम जाएंगे बेडरूम में। तब तक जो है सुबह भी हो जाएगी, सात वगैरह बज जाएंगे। तो यहाँ पे देखो हमारी हॉल की सफाई हो चुकी है और यहाँ पे करने के बाद हम चलते हैं किचन में। आप लोग भी चलिए हमारे साथ। अच्छा बताइए कौन-कौन सुबह उठता है? एक तो ठंडी का मौसम है ना <laughs> तो अधिकतर लोग तो सुबह नहीं उठते होंगे, ये तो पता ही है <laughs> क्योंकि ठंडी बहुत ज़्यादा पड़ रही है ना।
गाँव में तो सब लोग उठ जाते हैं। जब हम गाँव में गए थे तो वहाँ पे सब जो है ना साढ़े पाँच बजे के हाँ साढ़े पाँच बजे ही, करीब साढ़े पाँच बजे के, के आसपास सब उठ जाते हैं। लेकिन शहर की बात करें तो यहाँ पे जो है साढ़े पाँच बजे कोई नहीं उठता। हाँ जिस जिसको ज़्यादा काम रहता होगा, जिसके पति ऑफिस जाते होंगे वो ज़रूर उठते होंगे, और जिसके नहीं जाते होंगे यानी जिनके पति की जो है ऑफिस दस वगैरह के आसपास होगी तो वो लेट ही उठते होंगे। लेकिन हमारे जो पति देव हैं ना, उनकी ऑफिस जो है कभी आठ कभी नौ ऐसे ही निकलते हैं, तो हम जल्दी उठते हैं। तो इसके बाद हम दोस्तों झाड़ू कर लिया, पोछा कर लिया, सारे रूम हमारे क्लीन हो गए हैं। तो अब यहाँ पे हम करने वाले हैं ब्रश। ब्रश करने के बाद ही हम जाएंगे नहाने के लिए। तो हमने सोचा चलो आप लोग के साथ शेयर कर देते हैं। और हाँ दोस्तों, बताइएगा ज़रूर हमारा वीडियो कैसा लगा आप लोगों को। अगर आप हमारे वीडियो को फर्स्ट बार देख रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मेरे वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, ठीक है। और अगर आप हमारा वीडियो हमेशा देखते हैं तो आराध्या आप लोगों से बोलती हैं धन्यवाद। तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ी सी सफाई बाकी रह गई थी किचन के ऊपर की, यानी गैस के आसपास की, तो हमने सोचा चलो इसे भी समेट देते हैं, क्योंकि शाम को हमने साफ़ किया था लेकिन देखा तो थोड़ा सा गंदा दिखा हमें, तो इसलिए दोबारा जो है इसे साफ़ कर रहे हैं। और इसके बाद जो नीचे का बॉक्स है बना हुआ है ना, वहाँ पे जो हमने डिब्बे रखे हुए हैं, तो वो सारे डिब्बे हमारे जो बच्चे हैं ना बिखेर दिए हैं, आप लोग देख ही रहे हो। कुछ इधर कुछ उधर ऐसे कर दिए हैं। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि सारे डिब्बे जो है नीचे गिरा देते हैं, तो हम दोबारा उसे सेट करते हैं। तो यहाँ पे देखो हम सारे डिब्बों को अच्छे से सेट कर देंगे। सबसे ज़्यादा हमारे अभय जो है गिराते हैं, जानवी तो हमारी थोड़ी सी बड़ी हो गई है और समझदार हो गई हैं, वो ऐसा कोई काम नहीं करती हैं जिससे ज़्यादा परेशानी हो। लेकिन अभय जो हमारे हैं ना वो बहुत ज़्यादा शैतान शैतानियाँ करती हैं, तो इसलिए जो है अभी सारे डिब्बे को ना नीचे गिरा देते हैं, तो वही हम जो है सेट कर रहे हैं। और सेट करने से अच्छा भी लगता है और जो भी सामान आपको चाहिए वो आपको आसानी से मिल जाता है, है कि नहीं। तो दोस्तों मैंने डिब्बे वगैरह सेट कर दिया है, अभी एक चीज़ बाकी है, आप लोग बताओ ना क्या। <laughs> क्योंकि जो हमारी पूजा की थाल है ना थोड़ी सी गंदी हो गई थी, तो उसे क्लीन करना भी बाकी है। तो वही हम पूजा की थाल लेने गए थे, वही लेके आ रहे हैं। अब इसे हम साफ़ करने के बाद ही हम नहाने जाएंगे। तो यहाँ पे देखो हमने पूजा की थाल ली थी, बहुत ही सुंदर बहुत ही खूबसूरत है। उसमें आपको सभी चीज़ें मिल जाएंगी, जैसे आपको दीपक जलाना हुआ, भोग लगाना हुआ या अगरबत्ती जलाना हुआ, ये सारी चीज़ें जो है कुमकुम की डिब्बी, कुमकुम रखना हुआ, ये सब इसी थाली में सेट है, आप लोग देख सकते हो। और जो थोड़ी सी आपको काली दिख रही थी दीपक, उसमें हम जो है कपूर जलाते हैं और कभी-कभी हम उसमें गूगल जला देते हैं। तो यहाँ पे देखो सारे कप को हम सेट कर रहे हैं। मैंने कप को धुल के रखा हुआ था वगैरह नीचे, तो वही हम ऊपर सेट कर रहे हैं। जैसे नीचे रखने से थोड़ा सा डर लगता है कि अभी जानवी हमारी छोटी ही, इतना तो समझदार नहीं है, लेकिन कुछ तो समझदार है ही, तो वही कप को हम ऊपर रख रहे हैं। कभी-कभी ना जानवी के हाथ से जो है कप छूट जाता है तो नीचे गिरता है, टूट जाता है, तो इसलिए कप को हम ऊपर रख देते हैं। और यहाँ पे देखो हम जो है आलू उबालने की तैयारी कर रहे हैं। सोच रहे हैं कि नहाने से पहले हम आलू जो है धुल के रख देंगे गैस पे, तो वो पक जाएगी। जब हम नहा के आएँगे तो हमारी जो आलू है वो तैयार भी हो जाएगी पक के। तो वही हम जो है गैस पे रख रहे हैं। इसे रखने के बाद ही हम जाएँगे नहाने, इसलिए रख रहे हैं ताकि जो है हमें नाश्ता बनाना आसान हो जाए। तो आज हम बनाने वाले हैं कचालू और चाय। कचालू तो सभी को खाना पसंद होता है। ठंडी के सीज़न में तो सभी लोग कचालू ज़्यादा ही खाते हैं। गांव में तो बहुत सब लोग खाते हैं और यहाँ भी खाते होंगे, पता नहीं है मुझे, लेकिन अपने हिसाब से बता रही हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखो, चलो अब आपको हम थोड़ा सा बाहर का व्यू दिखा देते हैं कि आप लोग देख लीजिए कितनी सुबह हुई है। तो यहाँ पे देखो करीब जो है टाइम हो रहा है साढ़े छः बज गए हैं और सुबह इतनी हो गई, तो हमने सोचा चलो थोड़ा सा टहल लेते हैं और आप लोग को भी दिखाते हैं और थोड़ा सा हम आप लोग के साथ व्यू भी शेयर करते हैं। अच्छा लगता है सुबह सुबह ठंडी ठंडी हवा भी चल रही है। वैसे ज़्यादा ठंडी अब नहीं लगती, लेकिन हाँ हल्की फुल्की ठंडी तो है ही। सभी लोग जो है सुबह सुबह टहल भी रहे हैं जो है बाहर। तो कभी-कभी हम भी टहलने आ जाते हैं छत पे, अच्छा लगता है। तो दोस्तों चलो अब आप बाहर का व्यू भी देख लो। ये देखो कितनी खूबसूरत लग रही है ना, सच में यार बहुत ही खूबसूरत लग रही, लग रही है और इतना शांति मिल रहा है कि हम आपको क्या बताएं। और चारों तरफ जो है पूजा की ही आवाज़ आ रही है, जैसे मंदिर वगैरह में गाने वाने बजाए जाते हैं वही आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों जो है चलो थोड़ा सा ऊपर हम आप लोगों को टहला देते हैं, और क्योंकि काफ़ी दिन हो गए हैं हम ऊपर नहीं आए थे, क्योंकि बच्चे बहुत छोटे हैं ना, तो दोनों बच्चों को लेके ऊपर आना थोड़ा जो है ठीक नहीं लगता कि ऐसा ना हो कि कोई बच्चा मेरा शैतानी करने लगे और मैं किसको पकड़ूं किसको छोड़ूं, यही हाल होती है। तो मैंने सोचा चलो अपने पौधे भी देख लेते हैं। यहाँ पे देखो हमारे पौधे कितने प्यारे लग रहे हैं ना। तो तुलसी का है और केले का है। चलो चलते हैं नीचे अब हम। तो वही हम जो है सुबह सुबह देखने आ जाते हैं, हमें अच्छा लगता है हरियाली देखना, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो दोस्तों चलो देखें कि जो है उठे हैं कि नहीं, इनके पापा इनके चाचू वगैरह सब लोग उठे हैं कि नहीं। तो यहाँ पे देखो अभी जो है इनके पापा भी वो सो रहे हैं।
तो दोस्तों चल रहे हैं अब हम नहाने और गैस को भी स्लो कर देते हैं ताकि ये जो हमारी आलू है ना वो धीरे धीरे ही पके। तो यहाँ पे देखो हम नहा के आ गए हैं, अब पहनने वाले हैं चूड़ी। इसके बाद हम करेंगे सिंपल सा मेकअप जैसे हम रोज़ करते हैं। आई होप आप लोगों को हमारा मेकअप ज़रूर पसंद आएगा। तो मैं मेकअप कर रही थी तो हमने सोचा चलो ये भी आप लोग के साथ शेयर कर देते हैं, क्योंकि मेरी मॉर्निंग रूटीन में सब कुछ होता है कि हम सुबह से क्या-क्या करते हैं। तो अब आप लोग भी देख लो, उसके बाद हम आप लोगों से मिलते हैं थोड़ी देर में, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है हम पूजा कर रहे हैं, माता जी का आरती उतार रहे हैं। त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधु दशखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्वां मम देव देवा। तो दोस्तों चलो अब हम किचन में चलते हैं और यहाँ पे देखो हमारी आलू जो है पक गई है। अब उसके हम छिलके निकाल लेते हैं। तो गरम आलू के छिलके निकालना बहुत ही आसान होता है, बहुत जल्दी जल्दी जो है इसके छिलके निकल जाते हैं। अगर आपके आलू जो है ठंडे हो जाते हैं तो छिलके निकालना बहुत कठिन हो जाता है ना। तो दोस्तों इसकी रेसिपी हमने आप लोग के साथ कई बार शेयर किया है, तो सोचा कि इस बार क्या शेयर करें। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पे देख लीजिएगा कचालू की रेसिपी। तो हमारी कचालू जो है बन के तैयार हो गई है। तो दोस्तों हमने जो है इनके पापा को, इनके चाचू को दे दिया था खाने के लिए, तो हमने सोचा चलो हम भी खा लेते हैं और चाय भी पी लेते हैं। हमारे बच्चे अभी सो रहे हैं तो उन्हें भी उठाना है। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा वीडियो बताइएगा ज़रूर कमेंट में। चलो मिलते हैं आप लोगों से एक अच्छे ब्लॉग के साथ। बाय दोस्तों।